नमस्कार मैरिया और आप देख रहे हैं डॉक्टर साहिब आज हमारे साथ मौझूद है बिहार के जाने माने कार्डियोलोजिस्ट डॉक्टर अशोक कुमार स्वागत है सर आपका हमारे चानल में जी नमस्कार आपका भी स्वागत है आजन डॉक्टर साहब से जाने की कोशिश करेंगी कि महिलाओं में पूरुषों के मुकाबले हार्ट अटेक का कितना प्रतिशत चांस है, कितना ज्यादा है या कम है तो डॉक्टर साहब बताई हमारे दर्शक को देखिए महिलाओं में जहां तक है एक उमर जब तक उनका मेनोपॉज नहीं आता है तब तक वो प्रोटेक्टेड है पूरुषों के मुकाबले उनमें हार्ट अटेक की समभावना कम होती है लेकिन जो एतियात रखने के और जो सबसे खड़ाब चीज है उनका प्रिजेंटेशन थोड़ा अलग होता है इसलिए ज़्यादा सावधानी बढ़तने की ज़रूरत है मेनोपॉज के बाद सडेलनी उनके रिस्क बढ़ जाते हैं और 65 साल आते आते हैं वो पूरुषों के मुकाबले ज़्यादा रिस्क में हो जाती है और प्रिजेंटेशन एटिपिकल होता है इसलिए डिफिकल्टी होती है ट्रिट्मेंट डिले होता है इसलिए कम्प्लिकेशन ज़्यादा होते है तो अगर कारणों की बात करें तो पूरुषों सबके अलग-अलग कारण होते हैं लक्षन भी अलग-अलग दिखाई देते हैं तो क्या लक्षन है पूरुषों के मुकाबले महिलाओं में हार्ट अटेक आने के जैसे सामान्यता हम लोग जो जानते हैं कि हार्ट अटैक जब भी होता है तो सीने में दर्द भारीपन होता है जो कि रेडियेट करता है उपर गले तक जाता है फिर बाजूओं में जन जना हाट उतर के आती है लेकिन महिलाओं में अक्सर देखा गया है कि ऐसा नहीं होता है और जो ST elevation MI जिसको हम लोग कहते हैं जिसमें तुरांत primary angioplasty करते हैं ये उनमें नहीं होता है उनमें हार्ट अटैक भी एनस्टेमी अनस्टेबल एंजाइना जादा होता है उसमें मल्टी वेसल्स की सम्भावना जादा होती है इंपोर्शों में सिंगल वेसल्स जादा होते हैं तो और उनमें जो confusing चीजे हैं जैसे वो गैस की सिकायत कहेंगी उनमें उनको chest pain heaviness कम होता है उनको घबराहट होगा जलन होने लेगा गैस आएगी उसके बाद कहेंगे कि हम जल्दी ठक जाते हैं तो ये ऐसे symptom होते हैं जो कई सारे बीमारियों में होते हैं तो आमोमन वो लोग गैस की दवा खाते-खाते डिले करती हैं डॉक्टर के पास डिले जाती हैं और एक और भी चीज है कि हेल्थ को भी अपने समाज में क्या विस्टर वर्ल्ड में भी देखा जाए तो महिलाओं के हेल्थ के प्रती सजगता थोड़ी कम है अगर पुरुसों को थोड़ा होता है और बीमारी बहुत बढ़ जाने के बाद ही वह हॉस्पिटल आपाती है इसलिए उन में प्रोग्नोसिस कहें तो पुर्सों के मुकाबले थोड़ी खड़ाव है अगर बात करें कि जैसे आपने बताया कि गैस होती है और तरह तरह की प्राग्रम होती है तो एक महिला कै हमारा पेटफुल गया और इसके लिए जाच करानी पड़ेगी और उन्हें कब वार्णिंग साइन कि बात करें तो वार्निंग साइन क्या है जैसे उन्हें रोज तो गैस नहीं होता है तो एक सर्टें गैस आपको कुई काम करने में डैस हो रहा है वो गैस नहीं है अगर आ थे भाइना होगा बने पर फबलम होगी तो वो खाने और फुड से रिलेशन होगा लेकिन जो हाट का होगा वो आपको activity में होगा प्रजेंटिशन बना लगेगा कि हमारा पेट फुल गया गैस हो गई लेकिन ये यूज्वल एक्टिविटी में होती है यसे अभी अभी अब प्रेजेंटेशन आप लोग देखियों किकी का नाम ने आपने सुना ही होगा सिंगर को वो परफॉर्म कर रहे थे वो इस्ट्रेसफुल लाइप में थे और उन्हें गैस हो रही थी बार बार वो गैस की सिकायत कर रही थी वही हार्ट अटेक है और वही डिले होने से कल्मिने वैसा ही होता है तो अगर आपको एक्टिवीटी में गैस हो या कुछ काम करती है तब आपको कुछ एक्टिपिकल सिंटम नहसूस हो तुरांत अपने डॉक्टर से मेले है एक दवाई है डिस्प्रेन लोग कहते हैं कि अगर किसी को हार्ड अटेक आया है और इसको खिला दि अगर जैसे कि कुछ चीजों को एक्जागरेट किया जाता है तो एक्जागरेशन भी है ऐसा नहीं है कि वह आस्पिटल पहुचाएगा लेकिन हम स्टैडी की बात करें तो सिंपल अगर हर्ट अटेक हुआ है इस्टे लेविशन नमाईज की बात करें जो की एक्यूट तो यह बहुत बड़ा चीज हुआ एक 10-20 पैसे की गोली अगर 30 परसेंट लोगों को सेव कर रहा है तो बहुत बड़ी चीज हुई उसके बाद थ्रंबोलिटिक एजन्ट आते हैं स्टेप्टो काइनेज हैं वह फॉर्दर 22 परसेंट का कर रहा है तो इसलिए वह अच्छी चीज है अगर सीने में दर्द अचानक होने लगे पर सीने घवराहट हो तो आप डिस्प्रिंट की गोली ले सकती हैं और सर्विट्रेट की गोली जो आती है आइसो डिल सर्विट्रेट नाम से मार्केट में अबलबुल है उसको जबान के नीचे रखके हॉस्पिटल जाए तो आपको टाइम मिल सकता है तो आप हमारे दर्शकों को जाग दर्शकों में जाग रुपता फैले इसके लिए किया टिप्स देना चाहेंगे सबसे जो एहम है बार-बार हर चीज में एक ही बात होती है कि अपने अपना स्वास्त का ध्यान रखें, अपने खान-पान का ध्यान रखें तो आप स्वास्त रहेंगे, ये सब चीजें इलाज तो बाद में आती है, हमें फोकस होना चाहिए कि हम बीमारियों को होने के पहले इसलिए हमें लोगों को नहीं, बेन स्कूल लेबल से हमें ये हैविट डालनी है, आजकल के बच्छें जो खाते हैं, क्या खाते हैं, हम ऐगी खाएंगे, क्वोल रिंग्स पिएंगे, फ्रूट्स की हैविट हम लोग डालते हमें नहीं है, हम पैरेंट्स भी नहीं डालते हैं उन्हें हैबिट तो उनको जो हेल्दी डायट है उसका डाली है गेम होगा तो मोबाइल गेम खेलेंगे उन्हें आउट्डर अक्टिविटी बहुत कम हो जाती है तो इसलिए फिजिकल अक्टिविटी अगर सही खान पान ब्यस्नों से दू है तो उसे कंट्रोल करके रखें तो अमोमन 80-90 परसेंट आप हर्ट अटेक के रिसको कम कर सकते हैं तो आप डॉक्तर असो कुमार को सुन रहे थे उन्होंने क्या खास जानकारी दी है तब तक के लिए इतना ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें फेस्बुक पेज को लाइ कर दो